अश्रो ग्यान योट्यूब चैनल आपका एक बार फिर से हारतिक स्वागत करता है दोस्तो क्या आप भी परेशान हो चुके हैं रोज रोज के लड़ाई जगडों से क्या आप भी चाहते हैं अपने जीवन की समस्याओं से छुटकारा पाना दोस्तो आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो हर समस्या का समधान पाएं सिर्फ हमारे इस यूट्यूब चैनल से दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं उन महिलाओं की जिनके पती उन्हें बिलकुल भी पसंद नहीं करते हैं जिनके पती उन्हें परेशान करके रखते हैं लड़ाई जगडा करते हैं मारपीट करते हैं और यहां तक कि अपनी पतनी की बातों को ना सुनकर अपने घरवालों की बातों को सुनते हैं दोस्तो ऐसे में उस महिला का जीवन कैसा हो सकता है हम अच्छी तरह से समझ सकते हैं जान सकते हैं अगर आप भी करना चाहते हैं कुछ उपायों का परियोग आप भी जानना चाहते हैं कुछ मंत्र लाख कोशिशों के बाद भी अगर आपको समधान नहीं मिला तो दोस्तो लाखो लोगों का भला किया हमारे गुरू जेन ने उनकी विवाहिक जीवन को खुशाल बनाया आज आपकी भी समझसे का समधान कर देंगे बस आपको करना होगा इस टोटके का परियोग और विश्वास के साथ साथ अगर आपको लगता है आपका पती आपको ना चाहा कर आपको सिर्फ एक नेमबू की चाको की और कुमकुम की अवशकता होगी इस समगरी को लेकर आपको किसी एकांध स्थान पर बैठना है जहां पर कोई भी आपको इस कारे को करता हुआ ना देख पाए दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना है आपको उस नेमबू को उपर अपने पती का नाम लिखना है उसके बाद उस नेमबू को चाको की मदद से आप चार भागों में काट लें और उन चारों भागों के अंदर आपको सिंधूर भरना है बस ध्यान रहे नेमबू से बिलकुल भी अलग ना हो उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों आपको इस निम्बू को अपने हाथ में लेकर ओम कलीम मम पती वशम कुरू कुरू फट स्वाहा मंतर से अभी मंतरित कर देना है मंतर का जाप आप 21 या 51 बार कर सकते हैं मंतर जाप खतम होने के बाद आपको अपने आँखे बंद कर अपने पती का नाम लेते हुए मनी मन में प्रार्थना करनी है कि मेरा पती मेरे वश में हो मेरी हर बात माने मेरे सिवाए किसी की तरफ आँख उठा कर ना देखे और अपने घरवालों की बात ना मान कर मेरी हर बात को सुने समझे और मेरा गुलाम बन जाए बस उसके बाद इस नेम्बू को आप चोराहे के बीचो बीच रखाएं सिर्फ इतना करने मात्र से आप अपने पती को अपने काबू में करने में काम्याब हो जाएंगी अगले दीन से ही आपको अपने पती में परिवर्त नजर आने लगेगा जो पती आपकी एक नहीं सुनता था हर बात सुनने लगेगा जो पती मार पिट करता था लड़ाई जगड़े करता था आपकी मुठी में होगा आपके काबू में होगा और आपका शादे शुदा जीवन खुशाल बन जाएगा अन्ने किसी तरह की जानकारी के लिए आप दिये गए नमबर पर भी कोल करके संपरक कर सकते हैं वीडियो पसंद आए इसे जादा से जादा शेयर कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजी और अगर अभी तक आपने हमारे योट्यूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हमारे योट्यूब चैनल को सबस्क्राइब कर दीजी हमारे साथ वीडियो में अन्तक बने रहने के लिए दोस्तों आपका तह दिल से शुक्रिया विश्वास के साथ करेंगे आवश्या पर इनाम मिलेगा